नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत है, अधिकारी बनने के विषय में इनके कुछ सवाल हैं, क्या ये अधिकारी बन पाएंगे, क्या इनके हथेली पर ऐसी अवस्था मौजूद है, और आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, क्या कुछ ग्रोथ मिलेगा जिंदगी पर, कैसी रेखाएं हैं, क्या करे क्या ना करे, और जिंदगी पर कुछ बड़ा मुकाम हासिल कर पाएंगे कि नहीं, इन सारे विषयों पर इनका प्रश्न है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, एक एक बारीकी को आपको दिखा के स्पष्ट करना का प्रयास करेंगे कि आपके हथेली पर क्या कुछ अवस्था बनी है। और अभी आपकी आयु महज 25 वर्ष की है, अगर अभी से आपने अपने कुछ नेगेटिव चीज़ को देख के प्रयास किया तो हो सकता है आने वाले समय में आपके ज़िंदगी पर कोई विशेष परेशानी ना हो और ना कभी आए। तो वो बहुत ज़रूरी है कि आप प्रयास करें। आपकी जो नेगेटिव चीज़ है उस पर भी विचार करूंगा, आपकी जो पॉजिटिव चीज़ है उस पर भी विचार करूंगा, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उस पर भी विचार करूंगा। मतलब हर एक एक्सपेक्ट से जो भी आपके लिए लाभकारी होगी, जो भी आपके लिए लाभदायी होगी, उन सारे एक्सपेक्ट पर हम विचार करेंगे। तो इस चीज़ के लिए तो बिल्कुल भी चिंता ना करें। और सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज़ को देखेंगे। तो गजब की पॉजिटिव चीज़ें आपके हथेली पर मौजूद है, गजब की पॉजिटिव अवस्थाएं आपके हथेली पर मौजूद है। तो इनकी भाग्य रेखा ना चंद्र पर्वत से गई है, तो चंद्र पर्वत से जाती हुई भाग्य रेखा सीधा सैटर्न पर्वत तक, मतलब चंद्र से इसका आगमन है और इसका अंत है शनि पर्वत पर। तो ऐसी भाग्य रेखा आपकी जिंदगी पर क्या कुछ देता है, क्या ये भाग्य रेखा बहुत अच्छी है या मध्यम है या फिर बहुत खराब है? ये काफी लोगों के प्रश्न होते हैं कि गुरुजी मेरी भाग्य रेखा चंद्र से गई है तो क्या कुछ इसका फल मेरे जिंदगी पर आएगा, कैसी अवस्थाएं हैं ये, और इसके एवज में हम क्या फल प्राप्त करेंगे। तो आज के बाद आपके डाउट्स नहीं रहेंगे, चूंकि इनके हाथ पर ऐसी अवस्था है, इसलिए इस साइन को विस्तार पूर्वक बताने का मैं प्रयास करूंगा। तो चीजों को एकदम समझना है स्पष्टता के साथ, क्योंकि हो सकता है ये चीजें आपकी जिंदगी बदल दे, हो सकता है ये साइंस आपके हथेली पर होगी तो आप कुछ और कर लोगे। सबसे पहले कंफ्यूजन को दूर रखिए, एक मिथ को खत्म करिए कि ये बिल्कुल भी नेगेटिव फलदायी नहीं होता, ये बहुत ही अच्छा फल देता है किसी के भी जिंदगी पर। थोड़ा फल का आयाम बदलता है, मतलब जो भाग्य रेखा आपकी नॉर्मल चलती है वो कुछ अलग लेवल पर फल देता है, ये कुछ अलग लेवल पर फल देता है, लेकिन फल दोनों ही देता है। और मैक्सिमम केसेस में, ज़्यादातर केसेस में ये देखा गया है कि चंद्र से चलने वाली भाग्य रेखा उत्तम भाग्य रेखा मानी जाती है।
अब इसकी वजह क्या है और इसमें क्या टर्म एंड कंडीशंस है? तो देखिए, चंद्रमा एक प्लेनेट है और यहाँ से कहीं ना कहीं आपकी भाग्य रेखा ने इसको कवर किया। समझिएगा, कहीं से भी अगर आपकी भाग्य रेखा जा रही है तो महज वो उसकी एनर्जी को ले रही नहीं है, बल्कि अगर उस ग्रह में पावर है तो उस रेखा के भी पावर को इंक्रीज करा रही है। समझिएगा फिर से कि अगर आपकी भाग्य रेखा कहीं भी गई है और कहीं से गई है, मान लिया जाए अगर आपकी भाग्य रेखा शनि तक गई है तो इसको हम शुभ क्यों मानते हैं? क्योंकि सैटर्न आपको कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा पैसा देने में काबिल है। शनि की अगर कृपा हो जाए तो व्यक्ति रंग से राजा भी बन जाते हैं और राजा से रंग भी बन जाते हैं अगर दुष्कृपा हो जाए। सैटर्न कहीं ना कहीं आपके जिंदगी पर लोहे लक्कड़ से जुड़ा हुआ कार्य में सफलता के लिए जाना जाता है। ऐसे व्यक्ति लोहे लक्कड़ से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं, उनको असफलता नहीं मिलती है। तो सैटर्न इन चीजों के लिए जाना जाता है। तो अगर भाग्य रेखा गई वहाँ पर तो भाग्य रेखा ने उसको टच किया और भाग्य ने बल लिया। तो अगर चंद्रमा से कोई भाग्य रेखा चलती है तो ऑब्वियसली ये चंद्र को टच करते हुए जा रही है, और अगर वो सैटर्न पर जाती है और अगर ये दोनों प्लेनेट सैटर्न और चंद्रमा दोनों आपके अच्छे कंडीशन में होते हैं तो ये एक बहुत ही खूबसूरत अवस्था बनती है जहाँ पर से दो ग्रहों का बल मिल रहा है बहुत जबरदस्त, जिसके एवज में अगर आपकी चंद्रमा अच्छी होगी तो पैसा ही पैसा, भाग्य रेखा तो पैसा दर्शाता ही है, शनि तक गई है तो बहुत क्षेत्र से पैसा। तो मतलब ऐसे जातक पैसा कमाते हैं और ऐसे जातक को मूलतः आर्टिस्टिक क्वालिटी के रूप में देखा जाता है। मतलब ऐसे लोग आर्टिस्ट का भी कार्य करते हैं, कला साहित्य में बहुत रुचि होती है और कहीं ना कहीं बहुत से ऐसे जातक हैं जो इसको अपना प्रोफेशन भी बनाना चाहते हैं। तो ये दो पॉजिटिव चीजें थी यहाँ पर से जाने वाली भाग्य रेखा की। अब सब हाथ के पर अलग-अलग टाइप की वेरी करती है रेखाएँ, तो जब तक किसी का हाथ नहीं देखा जाएगा तब तक बताना अनुचित है और मुश्किल भी है। तो ये इनकी भाग्य रेखा का बल था। इसके उपरांत इसके उपरांत भी नाना प्रकार की पॉजिटिव चीजें आपके हथेली पर मौजूद है, उसको हम दिखाने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले जो हम दिखाना चाहेंगे वो आपकी भाग्य रेखा को ही पूर्णतः दिखाना चाहेंगे। तो यहाँ से कंप्लीटली आपकी भाग्य रेखा गई है और एकदम सैटर्न तक, मतलब चंद्रमा से गई है और शनि पर्वत तक जाने वाली भाग्य रेखा, मजा आ गया देख के। उसके बाद आपकी जीवन रेखा काफी अच्छी है और यहाँ पर से कुछ प्रोग्रेस लाइन आपके जीवन रेखा पर बने हैं, जहाँ पर से मूलतः ये जिंदगी पर समय समय पर तरक्की को इंडिकेट करते हैं। और एक जबरदस्त मस्तिष्क रेखा और अच्छी हृदय रेखा, जहाँ पर से कुछ भावुकता है आपके अंदर और अच्छी सूर्य रेखा बनती हुई नजर आ रही है। मैं ये वाली देख लो, यहाँ से भी अच्छी सूर्य रेखा है, यहाँ से भी एक सूर्य रेखा गई है और बुध पर भी कई लाइन्स है, तो ये भी पॉजिटिव चीजें होती हैं। और एक मरकरी लाइन भी हाथ पर बना है। तो सारी ही पॉजिटिव चीजें आपके हथेली पर मौजूद है, जो एक अच्छे तरफ इशारा करा रही है, मतलब अच्छी जिंदगी की तरफ इशारा करा रही है।
इसके उपरांत आपके कुछ स्क्वायर बने हैं जो जुपिटर पर है। उसके उपरांत आपके प्लैनेट्स, प्लैनेट्स का अच्छा होना निहायती ज़रूरी है, वो आपके बेस को दर्शाता है। तो शुक्र भी बढ़िया है, मंगल भी बढ़िया है, चंद्रमा भी अच्छा है, सन मरकरी भी अच्छा है, सैटर्न भी अच्छा, बृहस्पति भी अच्छा है। मतलब सारे ही प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है जो कहीं ना कहीं व्यक्ति के राज्य कारक अवस्था को दर्शाती है, मतलब अच्छे घर में जन्म हुआ होता है और आगे भी जिंदगी पर अच्छा ही होता है। मतलब एक अच्छी जिंदगी आप बिताते हैं प्रारंभिक समय से ही। ये एक बहुत खुशी की बात है जो आपके हथेली पर बहुत ही अच्छे से मौजूद है। तो ये इनकी कुछ पॉजिटिव चीजें थी। तो पॉजिटिव चीजें थी तो जिंदगी तो अच्छा होगा ही, पॉजिटिव चीजें हैं तो आगे भी तरक्की का योग तो बढ़ेंगे ही। अब कुछ नेगेटिव चीजें भी हैं जिसको खासा ध्यान रखने की आवश्यकता है, नहीं तो नेगेटिव चीज आपको ज्यादा परेशान कर सकती है ना कभी-कभी। इस बात का तो आप ध्यान रख ही लो। तो नेगेटिव अवस्थाएँ आपको परेशान करती हैं, तो नेगेटिव चीजें जो मैं बताऊँ पॉजिटिव याद रखो ना रखो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसके रिगार्डिंग आपको अच्छा फल आएगा। तो वो नहीं भी रखोगे तो जबरदस्ती याद रखना पड़ेगा, क्योंकि आपकी जिंदगी ठीक हो जाएगी तो आप कहीं ना कहीं ईश्वर को शुक्रिया जरूर करेंगे। लेकिन बात यहां पर यह आती है कि नेगेटिव चीजों को मत भूलना, क्योंकि ये आपकी जिंदगी का निर्णायक डिसीजन होगा कि आप आज कैसे इस चीज को लेती हैं। क्योंकि हो सकता है ये अगर आपने इसको सही तरीके से लिया तो आपकी जिंदगी आज के बाद ही बदल जाए, क्योंकि आप अपने नेगेटिव चीज पर अगर वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं तो कहीं ना कहीं आप तरक्की की तरफ अग्रसर होने लगते हैं, और जब आप तरक्की की तरफ अग्रसर होने लगते हैं तो जिंदगी बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी बदल जाती है। तो ये एक बहुत ही बड़ा डिसीजन होगा आज आपका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नेगेटिव चीज़ों पर। तो देखो, माइंड रेखा और आपकी जीवन रेखा अलग है। इस संदर्भ में ऐसे व्यक्ति बड़े इंडिपेंडेंट सोच के होते हैं, अपने से ज़्यादा समझदार किसी को नहीं समझते और जल्दी किसी के नहीं सुनते। अब ये चीज़ें मैंने क्यों बोली, एक एक्स्ट्रा बात कि अपने से ज़्यादा समझदार किसी को नहीं समझते, उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि माइंड रेखा एक बड़ी भी और ओवर कॉन्फिडेंस की शिकार भी है, और बृहस्पति में यहाँ से दबाव भी है। देखो क्या होता है ना, जो व्यक्ति अगर अपने से ज़्यादा समझदार किसी को नहीं समझता है तो उसमें ज्ञान का अभाव है। एक बहुत बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूं। और बृहस्पति की ये अवस्था प्रारंभिक समय में ज्ञान के अभाव को दर्शाती है, क्विक डिसीजन को दर्शाती है, कार्य क्षेत्र को बढ़ा ना पाने की समस्या को दर्शाती है। तो आपको क्या सुधार करना है, आपको कहीं ना कहीं चीजों को सुनना है, समझना है, और रिएक्ट कम करना है, गुस्सा कम करना है। नहीं तो इस आयु से अगर आप गुस्सा करेंगे तो आपके लिए ही ये तकलीफदेह अवस्था होगी और कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको ही परेशान करेगी। तो गुस्सा को बिल्कुल ख़त्म कर लो, क्योंकि आपको अगर गुस्सा दिखाना ही है तो कुछ करके दिखाओ ना। लोग जो आपके मुंह पर बोलते हैं या आपके पीठ पीछे बोलते हैं या आपको कहीं से सुनने मिलता है, वो कुछ नहीं बोल पाएंगे, क्योंकि उनका हार्ट ही अलाउ नहीं करेगा जब अगर आप कुछ कर लोगे। अगर आप कुछ नहीं कर पाओगे तो वो तो अपने षड्यंत्र में कहीं ना कहीं कामयाब हो जाएंगे। वो जो उनका प्लानिंग प्लॉटिंग है उसमें तो वो कामयाब हो जाएंगे कि आपको डाइवर्ट करना है। तो गुस्सा मत करो, उस समय चीज़ों को सहजता से समझो और कुछ कर लो, फिर गुस्सा करने का नौबत ही नहीं आएगा। तो इस चीज़ को खासा समझना है।
उसके उपरांत आपकी हार्ट लाइन पर कुछ इमोशन अवस्था बनी है, तो ऐसी महिलाएँ बड़ी भावुक होती हैं। भावुकता में किसी प्रकार का निर्णय आपके लिए बिल्कुल भी उचित नहीं रहेगा। तो भावुकता होना बहुत जरूरी है, यह आपको एक इंसान बनाने में मदद करता है, लेकिन ज़्यादा भावुकता के साथ गुस्सा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ऐसे व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने गुस्से, अपने एग्रेशन, अपनी भावुकता के मद्देनज़र ये लोग ज़िंदगी पर तकलीफ को झेलते हैं। तो यहाँ पर से थोड़ा इमोशंस पर भी कंट्रोल रखना है। ठीक है, कुछ बातें आपको बुरी लग रही हैं, लेकिन उसको देखने का नज़रिया कुछ और भी तो हो सकता है ना, कुछ और भी हो सकता है। मतलब आप समझो, कोई व्यक्ति कोई अपराध करके आया, वो किसी के पास जाके रो रहा है, तो वो गिल्ट में रो रहा है, लेकिन उस व्यक्ति ने अपराध किया है, लेकिन कुछ दिन के बाद उसको अगर आपने उसका रोना देख लिया ना, और आपने उसके अपराध के लिए उसको विशेषकर समझाने के लिए कुछ सजा नहीं दिया, तो दूसरे ही दिन फिर वो वही काम करेगा। तो दो टाइप के आँसू होते हैं, एक खुशी के आँसू होते हैं, एक मगरमच्छ के आँसू होते हैं। तो दोनों ही आँसू को समझना है, दोनों इमोशंस को समझना है, इसलिए बहना नहीं है। आपको चीज़ों को समझना है, जो वाकई मदद के लायक है उसका मदद जरूर करो, जो बिल्कुल भी नहीं है उसका क्यों करोगी। स्ट्रैटेजी भी तो हो सकती है अगले की। तो बहुत तरह की बातें होती है। तो यहाँ पर इमोशंस पर थोड़ा कंट्रोल रखना है, लॉजिकल तर्क पे बात करना। मेरा ये बोलने का एक और आखिरी उद्देश्य था कि आप लॉजिकल समझो। हर एक आदमी हर तरीके से अपने आप को प्रस्तुत कर सकता है। जब उस पर मुसीबत पड़ता है तब भी वो रोता है, जब वो कोई गलती करता है तब भी वो रहता रोता है, लेकिन वो गलती करना नहीं छोड़ता। तो हमें एहसास देना जरूरी होता है। और अगर हम इमोशंस में बह गए तो फिर हम उस व्यक्ति के लिए या आप अपने लिए भी कुछ सही नहीं कर पाओगे। चलिए जी, तो ये समझाने का मतलब ये था कि आपके ज़िंदगी पर ऐसा मोड़ आएगा जहाँ पर से आपको चुनाव करना पड़ेगा। ये भी मैं देख पा रहा हूँ, इसी वजह से मैं आपको ये चीज़ कह रहा हूँ कि आपको चुनाव करना पड़ेगा कि मैं सही रास्ता चुनूं या फिर इमोशंस में बहूँ। अगर आपने सही रास्ता चुना तो कहीं ना कहीं ज़िंदगी अच्छी होगी, अगर आप इमोशंस में बह गई तो फिर ज़िंदगी बेकार हो जाएगी। तो चलिए, ये कुछ नेगेटिव चीज़ें आपकी थी जिसको आपको ध्यान रखना है। अब आगे हम विचार करते हैं आपकी हथेली पर कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी और अधिकारी को लेकर जो इनके प्रश्न थे वो पूरा करने का प्रयास करते हैं। देखिए, जैसे ही आपकी सूर्य रेखा है, यहाँ पर से एक अच्छा पद तो ये दर्शा रही है, और जैसे ही आपकी भाग्य रेखा है होना तो है, अगर आपका नहीं होता है किसी भी वजह से तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप हैं, आपका इंडिपेंडेंट सोच जिम्मेदार है, और कहीं ना कहीं आपने मेरे बात का बिल्कुल भी मान नहीं रखा, इस यही इसका जिम्मेदार है। मतलब आप में कंसंट्रेशन इश्यूज होंगे इंडिपेंडेंट सोच की वजह से, क्योंकि प्रारंभिक में पारिवारिक समस्याएँ भी हैं जहां पर से पारिवारिक मतभेद को दर्शा रही है, लेकिन वो है इनकी ज़िंदगी पर। लेकिन आगे चल के अगर आप ये बोलोगी कि मेरी पारिवारिक समस्याएँ थी, मैं बहुत तकलीफ़ में थी, मेरी ज़िंदगी पर बहुत अच्छी चीज़ें नहीं चल रही थी, तो इस एवज़ में मैं कुछ नहीं कर पाई, तो ये तो एक्सक्यूज़ रहेगा ना। तो एक्सक्यूज़ एकदम भी ना करें, एकदम भी किसी चीज़ को लेके ये ना बोले कि मेरे ज़िंदगी में ये प्रॉब्लम्स था, ये एक्सक्यूज़ था। ये आपके लिए कोई नहीं सुनना है और ये आपके लिए ही गलत है। तो हमेशा कोशिश करो कि आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको उसको मद्देनज़र रखते हुए, उसको लेके चलते हुए ज़िंदगी पर सही रास्ता चुनने का और सही कार्य करने का, तभी ज़िंदगी पर आगे बढ़ पाओगे, अदरवाइज बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर से क्या समझा आपने कि एकदम आपको कोई बहाना नहीं बनाना है और प्रयास करना है। प्रॉब्लम्स तो सबके ज़िंदगी पर रहती है, लेकिन जो उसको चीरते हुए निकल गया ना, वो एक सच्चा योद्धा है। उसको हम सच्चा योद्धा कहते हैं, सच्चा व्यक्ति कहते हैं। तो वो करने का प्रयास करो। ये क्यों सोचना कि मेरे ज़िंदगी पर ये प्रॉब्लम्स है, ये नहीं है, वो है, फलना है। आपकी हथेली तो फिर भी बहुत अच्छी है, ऐसे बहुत हथेली मैंने देखी है जो अपने व्हील पावर के दम पर, अपने आशावादी सोच के दम पर बहुत कुछ हासिल कर लिया। क्योंकि मैं इतना इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपके अंदर ये प्रॉब्लम्स रहेंगी जिसके वजह में आपको लगा कि मेरी कंडीशंस ठीक नहीं है, लेकिन आपसे भी वर्स्ट कंडीशन में लोग हैं, आपसे भी बहुत ही गंदे कंडीशन में लोग हैं और वो अपनी ज़िंदगी को ठीक करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, मूलतः कर भी पा रहे हैं। क्योंकि आपकी ग्रह की स्थिति ऐसी थी जिसके वजह में ये सोच आपके अंदर डेवलप कर सकता है। इसलिए मैंने इस चीज़ का परिचय करा दिया और कोशिश यही रहेगी हमारी कि आगे भी जब भी आप इस वीडियो को देखो तो इस बात को लेके मोटिवेट जरूर होगी। परेशानी सबके ज़िंदगी पर आती है, लेकिन हमें प्रयास करके आगे बढ़ना है। तो अधिकारी बनने के योग्य है तो आपको यहाँ पर से प्रयास करना भी बहुत ज़रूरी है। अभी इनके और भी कुछ जीवन रेखा से हम चीज़ों को कवर कर देते हैं, जहाँ पर से चीज़ें स्पष्ट होने में आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो बचपन से प्रोग्रेस लाइन थी, अच्छे घर में थे, वो जो तकलीफ है ना, वो ये राहु रेखा है जो समय समय पे आपके हथेली पर साथ है, जहां पर से ये तकलीफों को दर्शाती है। प्रोग्रेस लाइन थी तो कहीं ना कहीं काम चला, एक इक्कीसवें वर्ष में तरक्की थी, फिर एक बाईसवें में थी, फिर एक तेईसवें में दिक्कत था, चौबीसवें में था, यहाँ पर से एक पच्चीसवें में तरक्की है, छब्बीसवें में दिक्कत। तो ये कुछ दिक्कत चल रहा है। सत्ताईसवें वर्ष में एक तरक्की है, फिर एक उनतीसवें में दिक्कत, तीसवें में तरक्की, इकतीसवें में है, फिर आपकी छत्तीसवें में है, फिर आपके अड़तीसवें में, फिर आपकी बयालीसवें साठ में, फिर आपकी छियालीसवें में, फिर आपकी पचासवें में। पचास से लेके बासठ वर्ष तक एक ट्रायंगल है, बासठ वर्ष के बाद जिंदगी बहुत अच्छी है और एक फिशनुमा आकृति आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रही है। तो लाइफ लाइन पर प्रोग्रेस लाइन है, कुछ कुछ एजेस में तकलीफ भी है जो आपको समझना है और उस एज में खासा अपना ध्यान रखना है। तो ये इनकी पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके क्वेश्चंस थे मत बेसिकली। उसके बाद अभी हम इनके हथेली का विचार करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो को पूरी तरह से समझने का प्रयास करें। तो सबसे पहले इनकी स्क्वायर स्पा में मध्यम एज के बाद सफलता को पाती है और गद्देदार अवस्था है। ये राजयोग कारक हथेली का परिचय कराती है, मतलब ऐसे व्यक्ति बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी जिंदगी को जीते हैं और 70% राजयोग का फल है। कहीं ना कहीं जिंदगी अच्छी रहेगी, अपने पैरों पर आप अवश्य ही खड़ी हो पाएंगे, नो डाउट। सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है जो ये राजयोग कारक हथेली जो मैंने आपको बताया। गद्देदार अवस्था है, कंफर्टेबल जीवन और स्क्वायर स्पा में मध्यम एज के बाद तरक्की। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, नो डाउट। और जबरदस्त थंब, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी, तर्क शक्ति बहुत शानदार, डिजायर्स के बड़े अच्छे योग व्यक्ति डिजायरेबल होते हैं। ये ये वाले देख लो। उसके उपरांत भी आपके एक यवा आकृति है जो जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी ज़रूर से मिल जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। उसके उपरांत थंब बहुत अच्छा स्ट्रांग व्यक्तित्व है, गुस्से वाली प्रवृत्ति की है, तो गुस्से पर खासा नियंत्रण करने की आवश्यकता है। फिर देखिए आपके स्ट्रांग समझदारी के लोग, व्यक्ति बहुत समझदार, बुद्ध फिंगर छोटी है तो प्रारंभिक समय में डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स, तो निर्णय को सोच समझ के लीजिए, पैसे थोड़े ज़्यादा खर्च होंगे। बाकी खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज तराक और दिल के बहुत अच्छे होते हैं, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, इसके लिए तो मैं आश्वस्त हूँ। बाकी आपकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी तो व्यक्ति गजब की हिम्मती, सन सैटर्न के अटैचमेंट है तो व्यक्ति नियमित रूप से जिंदगी को जिएंगे और जीना भी चाहेंगे। ये टिंड कर रही है आपकी कहीं ना कहीं बिजनेस प्रोस्पेक्टस से धन लाभ को दर्शाती है और बिजनेस प्रोस्पेक्टस से इंटरेस्ट को भी दर्शाती है, और, और कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति हो सकता है आगे चल के कुछ व्यापार का इनिशिएटिव ले, काम शुरू करे। फिंगर लंबे करे जहां पर से ये आपकी अच्छी क्रिएटिव चीज का परिचय करा रही है। व्यक्ति काफी क्रिएटिव होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। फिर देखिए अभी प्लैनेट्स, फिर देखिए यहां से दबाव है तो व्यक्ति के प्रारंभिक समय में स्ट्रगल्स और कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में समस्या है, ये प्रारंभिक समय से देखने को मिलती है। फिर यहां से कुछ लाइंस है तो यश की प्राप्ति में कमी, पारिवारिक समस्याएं, ये सब आम समस्याएं हैं। बाकी बृहस्पति आपकी अट्ठाईसवें साल के बाद की अच्छी है, जहां पर से ये जिंदगी पर तरक्की को दर्शा रही है ट्वेंटी एट ईयर्स के बाद। कुछ परोपकार के लाइन से तो व्यक्ति परोपकारी होते हैं। यहां से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, गजब के मेहनती। स्ट्रांग fateline जिंदगी के लास्ट तक तो भाग्य का पूर्णतः साथ। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है, दिमाग की बहुत तेज, एक से ज्यादा सूर्य रेखा, जहां पर से व्यक्ति कुछ मुकाम तो हासिल कर ही लेते हैं और ये आगे भी बढ़ रही है सूर्य रेखा, मतलब मजा आ गया। एक से ज्यादा सूर्य रेखा, सूर्य रेखा आगे भी बढ़ रही है, व्यक्ति बहुत टैलेंटेड है। सन मरकरी बहुत अच्छी और यहां पर से कुछ लाइंस जो व्यक्ति को ओवर इंटेलिजेंट बना रही है, मतलब बहुत तेज तर्राक। सन मरकरी अच्छा, ऐसे मर, ऐसी महिलाएं घर को संभालने वाली होती है, नौकरी करने वाली होती है और साथ ही साथ आगे चल के अपना कुछ मुकाम हासिल करने वाली होती है, तो बहुत बढ़िया। फिर जबरदस्त आपकी मंगल, दोनों मंगल गजब की, व्यक्ति बहुत एनर्जेटिक, अपने जिंदगी को बहुत ही तरीके से जीते हैं, एनर्जी हद से ज्यादा और कभी घबराने वाली पर्सनैलिटी नहीं है। प्रशासनिक विभाग में भी अच्छे खासे धन लाभ के योग है और प्रॉपर्टी के योग भी बनते हैं और व्यक्ति अपना कुछ एस्टेब्लिशमेंट जिंदगी पर जरूर कर लेते हैं और प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग भी बहुत ही अच्छी अवस्था मौजूद है। फिर देखिए यहाँ पर से आपको कुछ इमोशंस के लाइन है तो व्यक्ति बड़े इमोशनल होते हैं और जबरदस्त आपकी हार्ट लाइन जबरदस्त। विष्णु योग का फॉर्मेशन, रूटीन, रूटीन को फॉलो करने वाले ऐसे व्यक्ति रूटीन को फॉलो करने वाले होते हैं। और कुछ आपके ट्रायंगल्स है जो इसके नेगेटिव चीज़ों को दूर कर रही है और जबरदस्त मस्तिष्क रेखा, चूंकि प्रारंभिक समय में दबाव रहा है कुछ दिनों तक, अभी भी चल ही रहा है, अट्ठाईस वर्ष तक चलेगा, उसके बाद माइंड रेखा अच्छी थी। कुछ ट्रायंगल्स थे जो इसके नेगेटिव चीज़ों को दूर कर रही थी। बैलेंस बहुत अच्छा है, अगर सोच समझ के चले तो आप बहुत ही समझदार महिला है।
फिर देखिए ज़बरदस्त चंद्रमा तो व्यक्ति के ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो अच्छी रहती है, आर्टिस्टिक क्वालिटी रहती है, पर्सनैलिटी अच्छी रहती है और विदेशी धरती से धन लाभ के भी योग बनते हैं। तो विदेशी धरती से धन लाभ के योग बनेंगे, ज़बरदस्त चंद्रमा है। पैसे की फ्लो भी ज़िंदगी पर अच्छी रहेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर ऐसे व्यक्ति खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य करे तो उसमें भी सफलता मिलने के अच्छे आसार है। तो ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा। फिर देखिए इनके स्ट्रांग आपकी फिश आकस्मिक धन लाभ को दर्शाती है और ज़बरदस्त शुक्र है। शादी के बाद की भाग्योदय हस्बैंड भी बहुत केयरिंग सम्मान करने वाले हैं और ज़बरदस्त लाइन है, मनी मैनेजमेंट के लाइन से तो ये स्ट्रेस है, प्रारंभिक स्ट्रेस है ये। बाकी लग्जरी के प्रॉपर सुख है और ज़बरदस्त पर्सनैलिटी शुक्र बढ़िया है, तो ज़िंदगी एकदम ऐशो आराम है, एकदम ऐशो आराम है। ज़बरदस्त आपकी मंगल और मंगल रेखा उससे भी ज़्यादा ताकतवर, बहुत अच्छी और ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा आयु दीर्घायु। मंगल पर ओवर टेंशन के योग भी बने हैं, इसका थोड़ा केयर करना। बाकी ज़बरदस्त मंगल रेखा है और कुछ आपके ट्रायंगल से प्रॉपर्टी को दर्शा रही है और और जीवन रेखा अच्छी है, दीर्घायु है और इस चीज़ को लेकर विशेष टिप्पणियां नहीं की जाती, लेकिन दीर्घायु ऐसे व्यक्ति रहते हैं। गजब का मंगल है, पराक्रम बहुत ज़बरदस्त। चूंकि भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छी चली है तो बहुत ज़बरदस्त, कहीं पर भी फेंट नहीं है, बहुत अच्छी भाग्य रेखा है। और 28 वर्ष के बाद तो और कमाल किए, 36 वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के योग भी डेवलप कर रहे हैं एक से ज़्यादा। यहाँ से भी एक ट्रायंगल है, बहुत बढ़िया। एक बुद्ध रेखा बन रही है तो बिजनेस प्रॉस्पेक्ट से धन लाभ को भी दर्शा रही है। कुछ एक मनी ट्रायंगल बना तो पैसे की आगमन भी जिंदगी पर अच्छी बता रही है। तो सारे ही एक्सपेक्ट्स है लिए अच्छी है, बस प्रॉपर केयर करने की आवश्यकता है। एक वीणुमा आकृति है, ये भी कहीं ना कहीं आपको जिंदगी पर तरक्कियां दिलवा रही है। तो सारे ही एक्सपेक्ट्स है लिए आपकी बहुत लाजवाब, बस प्रयास करो, सफलता को पाओ। इरिटेशंस के लाइन भी अब व्यक्ति इरिटेट भी हो सकते हैं, तो इरिटेट होने की आवश्यकता नहीं है कुछ, इसके लिए मैं आपको उपाय दे दूंगा। तो ये था इनके तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।